Hello friends, welcome to Roshan ki class YouTube channel. आप सभी का आज की इस वीडियो में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम देखेंगे कक्षा 8 के जो आपका सब्जेक्ट है संसाधन एवं विकास यानी कि भूगोल, उसका यहाँ पे हम क्वेश्चन आंसर देखेंगे। NCERT के बुक का जो सेकेंड चैप्टर है कक्षा 8 के भूगोल का, भूमि, मृदा, जल, प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीवन संसाधन, इसका हम पूरा का पूरा क्वेश्चन आंसर देखेंगे। यहाँ पे चाहे वो पाठ्य पुस्तक के अंतर्गत जो प्रश्न है वो हो या फिर आपके अभ्यास में जो प्रश्न हो, वो सारे प्रश्न यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। और अगर आप लोगों को NCERT के किसी भी क्लास के किसी भी सब्जेक्ट का क्वेश्चन आंसर चाहिए तो उसके लिए आप सिर्फ एक काम करिए, Roshan ki class YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा के रखिए। और नीचे कमेंट बॉक्स में आप बोल सकते हैं जब आपको किसी भी क्लास के किसी भी सब्जेक्ट का कोई भी क्वेश्चन आंसर चाहिए तो मैं उसका वीडियो बना के 1 से 2 दिन के अंदर आप तक प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। और वीडियो देखने के बाद आपको लगे कि यह वीडियो अच्छी है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो अब देर नहीं करते हैं, चलते हैं पहले प्रश्न की तरफ। पहला प्रश्न देखिए यहाँ पे है, निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए। यहाँ पे 5 प्रश्न है, उसके उत्तर देना है। पहला प्रश्न है, मृदा निर्माण के दो मुख्य जलवायु कारक बताइए। तो मृदा निर्माण के दो मुख्य यहाँ पे जलवायु कारक हैं, तापमान और वर्षण, यानी कि तापमान और वर्षा। दूसरा प्रश्न है, भूमि निम्नीकरण के दो कारण बताइए, यानी कि भूमि के निम्नीकरण के दो कारण बताना है यहाँ पे। तो पहला कारण है मानवीय कारक, वनोन्मूलन यानी कि जो वनों की कटाई होती है, अतिचारण यानी कि अत्यधिक वनों का उपयोग किया जाता है मानव समाज के द्वारा, और रासायनिक उर्वरकों और कीटनाशकों का अत्यधिक उपयोग। दूसरा कारक है प्राकृतिक कारक, वर्षा दोहन, भूमि भूस्खलन और बाढ़, ठीक है। एक मानवीय कारण है, दूसरा प्राकृतिक कारण है। तीसरा प्रश्न है, भूमि हमारे जीवन का आधार है, इसके बिना हमें आवास, खाना, पानी आदि कुछ भी प्राप्त नहीं होगा, ठीक है। तो इसका यहाँ पे आपको आंसर खुद देना है इसके बारे में, क्योंकि ये एक निबंधात्मक प्रश्न है, छोटा सा 3-4 लाइन का आप यहाँ पे आंसर बना लीजिएगा। यहाँ पे देख लीजिए क्वेश्चन यहाँ पे दिखा, तीसरा लिखा गया है भूमि को, यहाँ पे तीसरा, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे जो ये क्वेश्चन है ये तीसरा नंबर यहाँ पे 3 कर लीजिएगा, यहाँ पे ये 3 नंबर का क्वेश्चन है, ये मिसप्रिंट हो गया है। तो भूमि को महत्वपूर्ण संसाधन क्यों माना जाता है, तो उसका यहाँ पे आंसर यहाँ पे लिख दिया गया है, भूमि हमारे जीवन का आधार है, इसके बिना हमें आवास, खाना, पानी आदि कुछ भी प्राप्त नहीं होता। चौथा यहाँ पे है क्वेश्चन, चौथा क्वेश्चन देखिएगा, किन्हीं दो सोपानों के नाम बताइए जिन्हें सरकार ने पौधों और प्राणियों के संरक्षण के लिए आरंभ किया है, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों सोपान के बारे में यहाँ पे लिखा गया, देखिए पहला है जैवमंडल निचय तथा राष्ट्रीय उद्यानों की स्थापना, दूसरा है अवैध शिकार और कटाई आदि पर रोक लगाना, ठीक है। अब पांचवा क्वेश्चन देखते हैं। पांचवा क्वेश्चन था आपका, जल संरक्षण के 3 तरीके बताइए। तो यहाँ पे जल संरक्षण के 3 तरीके बताया गया है। पहला वृक्षारोपण यानी कि वृक्ष लगाना, दूसरा रिसाव व वाष्पीकरण रोकना, ठीक है, और तीसरा वर्षा जल संग्रहण, ठीक है। तो ये थे पहले प्रश्न का पांचों का आंसर। अब दूसरा प्रश्न यहाँ पे, सही उत्तर को चिन्हित कीजिए। यहाँ पे निम्नलिखित में से कौन सा कारक मृदा निर्माण का नहीं है? तो समय, मृदा का गठन, जैव पदार्थ। तो समय के साथ भी मृदा बनती है, जैव पदार्थों के द्वारा भी मृदा बनती है, लेकिन मृदा का गठन जो है यहाँ पे वो यहाँ पे इसका गलत आंसर होगा। यानी कि यहाँ पे निम्नलिखित में से कौन सा कारक मृदा निर्माण का नहीं है? तो मृदा का गठन यहाँ पे मृदा का निर्माण का कारक नहीं है। इसके बाद अगला यहाँ पे है दूसरा, निम्नलिखित में से कौन सी विधि तीव्र ढालों पर मृदा अपरदन को रोकने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है? ठीक है, तो यहाँ पे देखिए पहला ऑप्शन है रक्षक मेखला, दूसरा है मल्चिंग चिंग और तीसरा है वेदिका कृषि। तो यहाँ पे जब ढलान जहाँ पे ज़्यादा होता है आप देखते होंगे वहाँ पे सीढ़ीनुमा खेती आपने देखी होगी, उसी को कहते हैं वेदिका कृषि। तो तीसरा ऑप्शन यहाँ पे सर्वाधिक उपयुक्त होगा तीव्र ढलान वाले मृदा अपरदन को रोकने के लिए। तीसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रकृति के संरक्षण के अनुकूल नहीं है? तो यहाँ पे ऑप्शन है, जब आवश्यकता न हो तो बल्ब को बंद कर देना चाहिए, नल को उपयोग के बाद तुरंत बंद कर देना चाहिए, खरीदारी के बाद पॉली कैप पैक को नष्ट कर देना चाहिए। तो यहाँ पे अनुकूल नहीं है पूछा गया है, तो आपका जल वाला भी अनुकूल है, नल जब आपका यूज हो जाए तो उसको तुरंत बंद कर देना चाहिए, जब यूज ना हो तो बल्ब को जलने नहीं देना चाहिए, बंद कर देना चाहिए। लेकिन यहाँ पे खरीदारी के बाद अगर पॉली पैक को नष्ट करेंगे तो उससे हमारा जो प्राकृतिक है वायु प्रदूषण है वो फैलेगा। ठीक है, तो तीसरा कारक यहाँ पे अनुकूल नहीं है, तो आंसर हो जाएगा तीसरा। अब तीसरा प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित का मिलान करिए। यहाँ पे मिलाना है एक साइड से दूसरी साइड को। यहाँ पे देखिएगा, पहला है भूमि उपयोग, भूमि उपयोग को तीसरे से मिलाइए, भूमि का उत्पादनकारी उपयोग। अब यहाँ पे मैं आंसर दिखा देता हूँ। दूसरा है ह्यूमस। ह्यूमस क्या है? ह्यूमस आपका ऊपरी मृदा पर निक्षेपित जैव पदार्थ है। तीसरा है चट्टान बांध। चट्टान बांध आपका क्या है? पहला ऑप्शन मृदा अपरदन को रोकना। और चौथा है कृषि योग्य भूमि। चौथा यहाँ पे क्वेश्चन जो है कृषि योग्य भूमि के सामने लिखना है कृषि के लिए उपयुक्त भूमि। तो यहाँ पे आंसर मैंने लिख दिया नीचे, इसको मिला लीजिएगा। पहले का तीसरा है, दूसरे का चौथा है, तीसरे का पहला है और चौथे का दूसरा है। इसमें बच कौन सा गया है? इसमें बचा है पांचवा, समुच्च रेखी जुताई। यहाँ पे पांचवा बच गया है, इसको छोड़ दीजिएगा। अब चौथा क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों में से सत्य अथवा असत्य बताइए। यदि सत्य है तो कारण भी लिखना होगा। सिंपल सी बात है, अगर सत्य होगा तो उसका कारण भी बताना होगा कि सत्य क्यों है। तो यहाँ पे पहला है, भारत का गंगा ब्रह्मपुत्र का मैदान अत्यधिक आबाद प्रदेश है। तो ये आप सभी को पता है, सत्य है, कारण बताना है। पहले का, यह मैदान अत्यधिक उपजाऊ है जिसके कारण अधिक जनसंख्या का भरण पोषण कर सकता है। इस मैदान की जलवायु मानवीय गतिविधियों के अनुकूल है। यह मैदान समतल है जिसके कारण यातायात के साधनों, नगरों और उद्योगों का विकास हुआ है।
दूसरा क्वेश्चन है, भारत में प्रति व्यक्ति जल की उपलब्धता कम हो रही है। तो ये भी बात सत्य है, आप सभी को पता है। कारण क्या है? भारत की जनसंख्या तेजी से बढ़ रही है, प्रदूषण के कारण जल प्रदूषित हो रहा है, इसकी वजह से यहाँ पे प्रति व्यक्ति जल की जो आवश्यकता है वो कम हो रही है, उपलब्धता। तीसरा क्वेश्चन है, तटीय क्षेत्रों में पवन गति रोकने के लिए वृक्ष कतार में लगाए जाते हैं, जिसे बीज की फसल उगाना कहते हैं। तो इसका ये सत्य है कि असत्य आपको बताना है। तो सत्य है। कारण क्या है? पवन गति रोकने के लिए वृक्ष कतारों में लगाए जाते हैं ताकि मृदा अपरदन रोका जा सके। और चौथा क्वेश्चन है यहाँ पे आपका, मानवीय हस्तक्षेप और जलवायु परिवर्तन पारितंत्र को व्यवस्थित रख सकते हैं। तो यहाँ पे ये असत्य है, असत्य है तो यहाँ पे आपको कारण नहीं बताना है। तो यहाँ पे आप चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, पांचवें क्वेश्चन की तरफ। क्रियाकलाप भूमि उपयोग प्रतिरूप के परिवर्तन के लिए उत्तरदायी कुछ और कारणों की चर्चा कीजिए। क्या आपके स्थान पर भूमि उपयोग प्रतिरूप के में कोई परिवर्तन हुआ है? अपने माता पिता और बड़े लोगों से पता कीजिए। आप निम्नलिखित प्रश्नों को पूछकर एक साक्षात्कार ले सकते हैं। यहाँ पे देखिए एक चार्ट बनाया गया है। इस चार्ट को आपको इस तरीके से आप बनाना है, अपनी कॉपी बनाना है और यहाँ पे प्रश्न पूछना है, ठीक है। पहले में कॉलम में स्थान, दूसरे में जब आपके दादा दादी 30 वर्ष के आयु के थे, जब आपके माता पिता 30 वर्ष के आयु थे, क्या आप क्यों सोचते हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है, क्या सामान्य क्षेत्र और खुले क्षेत्र विलुप्त हो रहे हैं? तो यहाँ पे क्वेश्चन है ग्रामीण पशु और मुर्गी पालन उद्योगों की संख्या सभी कॉलम में भरना है। गाँव में पेड़ों और तालाबों की संख्या, परिवार के मुखिया का व्यवसाय, ग्रामीण का हो गया ये। अब नगरीय है, कारों की संख्या, घरों में कमरों की संख्या, पक्की सड़कों की संख्या, पार्क और खेल के मैदानों की संख्या। तो ये है, आपने जो तालिका पूरी तरह पूरी की है उसके आधार पर भूमि उपयोग प्रतिरूप का एक चित्र बनाइए जिन्हें आप 20 वर्ष बाद अपने पड़ोस में देखने की कल्पना करते हैं। क्या आप क्यों सोचते हैं कि वर्षों बाद भूमि उपयोग बदल जाता है? यह कार्य विद्यार्थी देखिए लिखा गया है, स्वयं करेंगे। तो यहाँ पे ये कार्य सभी के लिए पर्सनल अलग अलग होगा कि पशु ग्रामीण क्षेत्र के लिए पशु और मुर्गी पालन उद्योग की संख्या जब उसके दादा दादी 30 वर्ष के आयु के थे तब कैसा था, जब उसके माता पिता 30 वर्ष के आयु थे तब कैसा था। ये सभी के लिए पर्सनल है, अलग अलग स्टूडेंट के लिए अलग अलग है। बस यहाँ पे मैंने ये चार्ट बना के दिखा दिया है जिससे आप लोगों को चार्ट बनाने में कोई दिक्कत ना हो। और अगर यहाँ पे आप लोगों को फिर भी कोई दिक्कत आती है तो मुझे आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं आप लोगों का पूरा हेल्प करूँगा यहाँ पे। तो ये था दोस्तों आज की वीडियो। यहाँ पे सारे क्वेश्चन यहाँ पे जो अध्याय 2 में थे वो मैंने दिखा दिए हैं। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, ठीक है। और अगर आप लोगों को NCERT के किसी भी क्लास का, मैं ये गारंटी देता हूँ, आप कक्षा 1 से लेके कक्षा 12 तक के किसी भी क्लास का अगर आप लोगों को सॉल्यूशन चाहिए किसी भी सब्जेक्ट का, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स उसमें कमेंट कर सकते हैं। मैं 24 से 48 घंटे यानी कि 1 से 2 दिन के अंदर आप लोगों के जो लोग जो सब्जेक्ट का जो क्वेश्चन आंसर रिक्वेस्ट करेंगे उसको बना के आप लोगों तक प्रोवाइड करने की पूरी कोशिश करूंगा। आपको सिर्फ इतना काम करके रखना है कि Roshan ki class यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा के रखना है, जिससे मैं आप लोगों की जो वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। ठीक है, और अगर वीडियो अच्छी लगी तो दिल से एक लाइक कर दीजिएगा इस वीडियो को। आप लोगों के लिए मैं डेली बेसिस पे यहाँ पे मेहनत करता हूँ कि आप लोगों की हेल्प कर सकूँ। और अब इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जो भी क्लास 8th में है, अगर उनको भूगोल के किसी भी चैप्टर का अगर आप लोगों को लगे कि सोल्यूशन चाहिए तो ये वीडियो उनके साथ शेयर कर सकते हैं और बोल सकते हैं कि Roshan ki class यूट्यूब चैनल पे आप लोग जाके किसी भी सब्जेक्ट का किसी भी क्लास का क्वेश्चन आंसर सोल्यूशन देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स चलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।